नमस्कार दोस्तों, अगर आप आपके play store के ऐप से जो whatsapp का ऐप है ना उसे इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन आप जैसे यहाँ पर इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपका जो whatsapp का ऐप है वो इंस्टॉल नहीं हो रहा, तो आप कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे वही मैं आपको आज के इस Video में बताने वाला हूँ। तो चलिए आज के इस कमाल के Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अभी आप देख सकते हो कि अभी तक हमारा जो whatsapp का ऐप है ना वो इंस्टॉल नहीं हो रहा। तो अगर आपको इसे इंस्टॉल करना है तो सिंपली मैं आपको आज के इस Video में चार से पाँच ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जिन्हें करने के बाद डेफिनेटली आपका जो whatsapp का ऐप है ना वो इंस्टॉल हो जाएगा बिल्कुल परफेक्टली। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस Video को। सो गाइस, तो अब मैं आपको बताता हूँ सबसे पहला तरीका जिससे कि आप जो इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो अब हमारा जो पहला तरीका है ना, यानी कि जो पहली सेटिंग है वो क्या है, इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको आपके फ़ोन की जो सेटिंग का ऐप होता है उसे ओपन कर देना है। अब जैसे आप ओपन करोगे आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऐसे स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि होगा ये वाला ऐप्स वाला। तो आपको क्या करना है, जो ऐप्स वाला ऑप्शन है ना इस पर क्लिक कर देना है। और अगर आपको आपके फ़ोन में ऐप्स वाला ऑप्शन ना मिले तो आपको हो सकता है कि आपके फ़ोन में डायरेक्टली आपको यहाँ पर मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल सकता है डायरेक्टली ऐप्स के जगह पे। तो आपको मैनेज ऐप्स वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्लिक कर दोगे ना मैनेज ऐप्स वाला ऑप्शन पे, तो यहाँ पर दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स है ना वो सभी के सभी ऐप्स की लिस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो अब आपको क्या करना है, अभी हमारा जो whatsapp का ऐप है ना वो हमारे play store से इंस्टॉल नहीं हो रहा, यानी कि डाउनलोड नहीं हो रहा। तो हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ से play store का जो ऐप इन्फॉर्मेशन है उसे ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर हम सर्च कर देते हैं play store के ऐप इन्फॉर्मेशन को। तो उसके लिए आपको क्या करना है, google play store सर्च करना है। आप जैसे ही सर्च करोगे google play store तो ये आप देख सकते हो अभी हमारा जो google play store है ना उसका ऐप इन्फॉर्मेशन ओपन हो चुका है। तो अब दोस्तों जैसे ही हमारा google play store का ऐप इन्फॉर्मेशन ओपन हो जाता है ना, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, वो है यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ आ जाना है। ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, स्टोरेज, डाटा यूजेज और बैटरी। तो आपको क्या करना है, इन तीनों में से जो डेटा यूजेज का ऑप्शन है ना इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे डेटा यूजेज वाले ऑप्शन में, तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि आप डेली का कितना डाटा यूज़ करते हो आपके व्हाट्स play store के ऐप में। तो अब आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, mobile data, wifi, background data. तो अब आपको क्या करना है, अगर इन तीनों में से एक भी ऑप्शन ऑफ होगा ना तो आपके play store में ने, नेट नहीं जा रहा होगा और शायद इसी वजह से आपका जो whatsapp का ऐप है वो डाउनलोड ना हो रहा हो। तो आप क्या करना है, इन तीनों को ऑन कर देना है अगर ऑफ होगा तो एक में से। ओके, तो अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ दूसरी सेटिंग जिससे कि आप जो इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अब दूसरी सेटिंग बताने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बतानी है आपको कि देखो अब ये दूसरी सेटिंग तो आप कर लोगे, लेकिन आपको क्या करना है, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ हमारी जो थर्ड एंड फोर्थ वाली सेटिंग है ना वो बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है, क्योंकि उन्हीं सेटिंग से ये वाला प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होने वाला है।
तो देखो अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको क्या करना है, पहले तो सबसे पहले ये पूरा Video देख लेना है, सभी की सभी सेटिंग्स देख लेनी है, उसके बाद में ही आपको आपके फ़ोन में सेटिंग्स करनी है, क्योंकि ये सभी की सभी जो सेटिंग्स है ना वो एक दूसरे से रिलेटेड है। तो सभी सेटिंग जब ठीक होगी ना तभी आपका जो play store का ऐप है उसमें से आपका whatsapp download होगा। ओके, तो अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ सेकंड सेटिंग। सेकंड सेटिंग में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको आपके फ़ोन में ऐसे स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सबसे पहले तो ये चेक कर लेना है कि आपने नेट को ऑन किया है या फिर नहीं। तो मैक्सिमम लोगों ने नेट को ही तो ऑन किया ही होगा, यानी कि मोबाइल डाटा को। तो अब अगर आपने मोबाइल डेटा को ऑन किया है तो इसके साथ साथ आपको क्या करना है, एक बार आपका जो एरोप्लेन मोड होता है यानी कि जो एयर मोड होता है उसे ऑन कर देना है। अब जैसे आप आपके फ़ोन में एयर मोड को ऑन करोगे तो आप देख सकते हो कि अभी हमारा जो नेटवर्क है ना वो चला गया है। अब आपको क्या करना है, इस एयर मोड को ऑफ कर देना है। जैसे आप ऑफ करोगे तो हमारा फिर से नेटवर्क आ जाएगा। इससे क्या होगा कि हमारा जो मोबाइल नेटवर्क है वो रिफ्रेश हो जाएगा और इससे अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी नेटवर्क से रिलेटेड तो वो सॉल्व हो सकती है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ थर्ड सेटिंग जिससे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो हमारी जो थर्ड सेटिंग है ना वो क्या है कि इसके लिए आपको क्या करना है, आपका जो play store का ऐप है ना उसे ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करोगे आपके play store के ऐप को तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर दिखाई देगा। तो अब जैसे आप play store के ऐप को ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि बहुत बार क्या होता है कि पर्टिकुलर आईडी में ये प्रॉब्लम आ सकती है। जैसे कि अगर आपके पास बहुत सारी जीमेल आईडी है एक से ज़्यादा, तो अगर आपने एक जीमेल आईडी से लॉगिन किया है और अगर इस वाली जीमेल आईडी में वो प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है, आपकी जो जीमेल आईडी है उसे स्विच करना है, यानी कि जीमेल आईडी दूसरी जीमेल आईडी लॉगिन करनी है यहाँ पे आपको play store में, और उस वाली जीमेल आईडी से डाउनलोड करके देखना है आपका whatsapp का ऐप। तो फिर हमारा जो whatsapp का ऐप है ना वो डेफिनेटली जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग जिससे कि ये वाली जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाने वाली है। तो देखो अब हमारी जो चौथी सेटिंग है ना वो क्या है, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको आपके फ़ोन की सेटिंग ऐप को ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करोगे आपके फ़ोन की सेटिंग ऐप को तो यहाँ पर आपको बहुत सारी ऑप्शन दिखाई देंगे। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऐसे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि होगा ऐप्स वाला, जो कि हमने पहले भी बताया था। तो आपको इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन पे, और मैनेज ऐप्स आपको डायरेक्टली बाहर भी मिल सकता है। तो मैनेज ऐप्स पे क्लिक करने के बाद अब हमें यहाँ पर फिर एक बार जो है google play store का जो ऐप इन्फॉर्मेशन है ना उसे ओपन कर देना है। उसके लिए हम यहाँ पर सर्च कर देंगे google play store. तो यहाँ पर हम सर्च कर देते हैं। तो अब जैसे आप सर्च करोगे तो आपको google play store का जो ऐप इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगा। तो आपको इसे ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करोगे google play store के ऐप इन्फॉर्मेशन को तो यहाँ पर हमारी जो फोर्थ वाली सेटिंग है ना वो कहाँ पे है, उसके लिए आपको सबसे नीचे की तरफ आ जाना है। सबसे नीचे की तरफ आने के बाद आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, फोर स्टॉप, अनइंस्टॉल और क्लियर डेटा। तो अब आपको क्या करना है, इन तीनों में से जो क्लियर डेटा वाला ऑप्शन है ना थर्ड वाला, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे क्लियर डेटा वाले ऑप्शन में तो यहाँ पर आपको और भी दो ऑप्शन मिलेंगे। तो अब आपको क्या करना है, इनमें से जो क्लियर कैशे वाला ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। इससे क्या होगा कि play store का जो कैशे है वो क्लियर हो जाएगा और इससे अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही होगी whatsapp को डाउनलोड करने में तो वो सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर इन सबको करने के बाद भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा, आपका whatsapp download nahi ho raha, तो आपको क्या करना है, इसके लिए आपको सिंपली जो क्लियर ऑल डेटा वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पर ओके कर देना। इससे जो है ना आपके play store का पूरा का पूरा डेटा जो है वो क्लियर हो जाएगा और इससे तो डेफिनेटली आपका जो whatsapp का ऐप है ना वो डाउनलोड हो जाएगा। तो अब फटाफट से आप जाओ और whatsapp को डाउनलोड करके मुझे बताओ कि whatsapp download हुआ या फिर नहीं, कमेंट कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much.